तो man can cover small to large distances, वो डिपेंड करता है आप किस चीज़ के लिए उसको यूज़ कर रहे हैं। और स्मॉल डिस्टेंसेस के लिए जब यूज़ करते हैं तब उसका फिजिकल कनेक्शंस कैसे होंगे, लॉन्ग डिस्टेंस के लिए यूज़ कर रहे हो तो फिजिकल कनेक्शंस कैसे होंगे, वो डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का वैन डिज़ाइन करने जा रहे हो। मीन्स आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ आपको इकोनॉमिकल पड़ेगी, कौन सी चीज़ में आपको स्पीड ज़्यादा मिलेगी। ये सब कंसिडरेशन करते हुए कहीं ना कहीं आपको ट्रेड ऑफ करना पड़ेगा कि आपको स्पीड भी ठीक मिल जाए और आपकी जो कॉस्ट है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट है, वो भी बहुत हाई ना जाए। नेक्स्ट is network topologies. कौन कौन सी टोपोलॉजीज यूज़ होती हैं? बस नेटवर्क यूज़ होते हैं, इजी है, चीप है, ठीक है। और उसके बाद पॉपुलर फॉर लैन। ये टोपोलॉजीज क्या होती है एक्चुअल में? क्या एक्चुअल में ये एक कनेक्शन करने का तरीका है कि आप किस तरीके से कनेक्शन कनेक्शन करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपने यहाँ, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, just I am giving one example. जैसे आपका यहाँ एक सॉकेट है, इलेक्ट्रिक सॉकेट है, आपने क्या किया, फ़ैन भी यहाँ से लगा दिया, फ़ैन भी यहाँ कनेक्ट कर दिया, उसके बाद आपकी बल्ब भी यहाँ से कनेक्ट कर दिया, उसके बाद आपने ऑन करना है अपना कोई मिक्सर जूसर ग्राइंडर यूज़ करना है, वो भी आपने यहीं से कनेक्ट कर दिया, उसके बाद आपने हीटर चलाना है, वो भी आपने यहीं से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और उसके बाद आपने कुछ और चीज़ करनी है, वो भी आपने यहीं से कनेक्ट कर दी। तो यहाँ से यदि आप सारे कनेक्शन ले रहे हो तो ये अलग टाइप की, इसको टॉप कनेक्शन ही है ना, ये फिजिकल अरेंजमेंट है कि कैसे आप कनेक्शन करते हो। ये मैं आपको एक घर में जो कनेक्शन होते हैं उनकी बात बता रहा हूँ, अभी मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ठीक है। और दूसरा वे क्या हुआ कि दो वायर जा रही है, आपने फ़ैन you fan के लिए यूज़ करना है तो यहाँ से फ़ैन का कनेक्शन ले लो, फिर आपने बल्ब का कनेक्शन लेना है तो बल्ब का कनेक्शन यहाँ से ले लो, फिर आपने मिक्सर जूसर चलाना है उसका कनेक्शन यहाँ से ले लो, फिर आपने कुछ और मॉस्किटो रिपेलेंट यूज़ करना है तो उसका कनेक्शन यहाँ से ले लो। जो भी चीज़ आप यूज़ कर रहे हो उसका कनेक्शन डिफरेंट जगह से आप ले सकते हो। तो these are different ways जिस तरीके से आप आ, काम कर सकते, जिस तरीके से आप कनेक्शंस कर सकते हो। मिक्स टोपोलॉजीज भी हो सकती है, जैसे यहाँ से एक कनेक्शन ले लिया और यहाँ से दूसरा कनेक्शन ले लिया और यहाँ से थर्ड कनेक्शन ले लिया, और इनके बाद फिर क्या हुआ कि यहाँ से काफ़ी सारे कनेक्शन आ गए, ठीक है, यहाँ से डिफरेंट कनेक्शन आ गए। तो मिक्स टोपोलॉजीज भी यूज़ हो सकती हैं। रिंग नेटवर्क क्या होगा, number of computer connected on a close loop. Close loop बना के उसके अंदर क्या किया, यहाँ कंप्यूटर कनेक्ट कर दिए, ये कंप्यूटर ये है, एक कंप्यूटर ये है, ठीक है, यहाँ कंप्यूटर कनेक्ट कर दिए, ठीक है, तो ये हो गया ring topologies. Large distances cover करेगा और उसके बाद क्या है, primarily use for LAN and WAN. Star topologies कुछ इस तरीके की होती है कि एक ही जगह से कई सारे कनेक्शन दे दिए, वो that is like star topologies. All the computer are connected on the central device called hub. ये तो मैंने जो कनेक्शन बताई आपको एसी लाइन के बताए थे जो आपके घरों में डोमेस्टिक सप्लाई आती है उसके ऊपर एग्जांपल दिया था। लेकिन जब आप सिंगल एक हब के ऊपर से सारे कनेक्शन दे दिए, एक कंप्यूटर ये, एक कंप्यूटर ये, एक कंप्यूटर ये, एक कंप्यूटर यहाँ लगा दिया, ठीक है, एक कंप्यूटर यहाँ लगा दिया, एक कंप्यूटर यहाँ लगा दिया, तो वो क्या होता है, दो, that is star topology. All data must pass through the hub. What is the problem of this? ये प्रॉब्लम क्या है, यदि इस हब में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो आपका सिस्टम फेल हो जाएगा, ठीक है। नेटवर्क टोपोलॉजीज दिखाई गई हैं, ये बस टोपोलॉजी दिखाई गई है, रिंग टोपोलॉजी दिखाई है और ये आपने ये यहाँ स्टार टोपोलॉजी दिखाई है, ये डिफरेंट टोपोलॉजी यहाँ शो की है। Network architecture, how the computer और devices are designed in a in a network. Basic type क्या है, सेंट्रलाइज्ड यूजिंग मेन फ्रेम्स, और दूसरा क्या है पीयर टू पीयर। एक मेन फ्रेम का यूज़ करके कहीं एक सर्वर है उसका यूज़ करके जब कनेक्ट होते हैं, एक मेथड वो है। दूसरा क्या है, पीयर टू पीयर, मीन्स हर एक का आपस में कम्युनिकेशन हो सकता है। Each computer peer has equal responsibilities, capacities, sharing hardware, data with the other computers on peer to peer network. जब मैं सेंट्रलाइज की बात करूँगा तो वहाँ एक कहीं सर्वर होगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, किसको कम्युनिकेट करवाना है किसको नहीं करवाना, सब उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ठीक है। Good for small business and home networks etcetera. Simple and inexpensive, simple है, एक्सपेंसिव नहीं है ज़्यादा। और जब मैं मैं मैंने स्मॉल के लिए क्यों बोला इसके लिए इसको, क्योंकि हर एक कंप्यूटर के साथ अपना कंप्लीट सीपीयू होगा, कंप्लीट सीपीयू होगा जो उसको पूर हर टास्क उसके लिए करेगा। जबकि हम क्लाइंट या सर, मैं सर्वर की बात करता हूँ तो उसके अंदर ऐसा नहीं होता। मेन जो उसमें मेन नेटवर्किंग राइट्स जो होते हैं वो उसमें सर्वर के पास होते हैं। The clients must request service from the server. The server is also called a host. और different servers perform the different task, file server, network server etcetera. तो डिफरेंट सर्वर डिफरेंट काम करते हैं इसमें। P to P versus client server क्या डिफरेंस है? Peer makes a portion of their resources Such as processing power, disk storage और network bandwidth directly available to the other network participants without the need of the central coordination for the by the server or the stable host. अब इसमें कोई, जब मैं पीयर टू पीयर की बात करूँगा, कोई स्टेबल होस्ट नहीं होगा, कोई एक होस्ट नहीं होगा, और वो आपस में ही उनकी अंडरस्टैंडिंग ये होगी, प्रोटोकॉल्स के अंदर ही अंडरस्टैंडिंग डिफाइन की होगी कि आपस में वो एक दूसरे के, एक दूसरे का वो जो स्टोरेज है, डिस्क स्टोरेज है, वो यूज़ कर सकते हैं, और उसके बाद नेटवर्क bandwidth यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं उसको। क्लाइंट सर्वर की बात करेंगे तो यहाँ देखिए एक सर्वर है, एक क्लाइंट है, और आपको हर जगह प्रिंटर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ एक जगह प्रिंटर लगाओगे, प्रिंट आउट यहाँ निकल जाएगा। मॉडम यूज़ करो, आप मॉडम यहाँ यूज़ कर सकते हैं। नेटवर्क टेक्नोलॉजीज़, कौन सी नेटवर्क टेक्नोलॉजी आपको यूज़ करनी है इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कौन सी डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं। और हम इंटरकनेक्टिंग कंप्यूटर्स जो हैं और जो डिवाइसेस हैं वो किस टाइप के यूज़ कर रहे हैं इसके ऊपर डिपेंड करेगा, और हमारा पर्पज़ क्या है, हमारा मोटिव क्या है। एंड इथरनेट है वो लैन टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करता है, कंप्यूटर आपस में जिसमें नेटवर्क क्रिएट करते हैं, और उसमें कोलिजन के के लिए ससेप्टेबल होता है, कोलिजन के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं, और बस और स्टार टोपोलॉजीज के अंदर यूज़ होता है। और ऑपरेट्स एट 10 मेगा एमबीपीएस से 100 एमबीपीएस पे यूज़ होता है। जो फास्ट स्पीड पे आए हुए हैं वो 100 Mbps. Gigabit Ethernet are also available. Physical layer की जब हम बात करते हैं तो gigabit Ethernet using optical fibre, twisted pair cable and balanced copper cable are also available. Token ring की बात करते हैं तो लैन टेक्नोलॉजीज के ऊपर डिपेंड करता है। Only the computer with the token can transmit, जिसके पास टोकन होगा वो टोकन पास होता रहता है, जिसके पास टोकन होगा वही ट्रांसमिट कर सकता है और कोई ट्रांसमिट नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है कि there is no collision, collision नहीं होंगे वहाँ। और सेवेंटी टू से two sixty devices can be connected together. ये आपकी इसकी लिमिटेशन भी मान सकते हो कि लिमिटेशन है इसके अंदर। T C P I P and U D P uses packet transmission, इनके अंदर पैकेट ट्रांसमिशन यूज़ होते हैं। उसके बाद 80211 ये स्टैंडर्ड है, वायरलेस लैन के लिए स्टैंडर्ड है। WiFi means Y W I Y means wireless, F I means fidelity. तो ये फिडेलिटी क्या होता है? फेथफुलनेस होता है। फिडेलिटी क्या होगा? फेथफुलनेस। तो ये वायरलेस फिडेलिटी को हम वाईफाई बोलते हैं, तो वायरलेस लैन है एक तरीके से, तो इसके अंदर वायरलेस यूज़ हो सकते हैं, वायरलेसली यूज़ करते हैं आप इसको। और typically use for the long range, आप लॉन्ग range के लिए यूज़ करते हैं। वेरिएशंस इंक्लूड इलेवन जो point eleven one one point one one A, ठीक है, इस तरीके से इसकी डिफरेंट स्पीड्स हैं, जो डिफरेंट वर्जन्स जो अवेलेबल हैं वो ये वर्जन्स अवेलेबल हैं। डाटा नेटवर्क टेक्नोलॉजीज़ के अंदर और, और आते हैं eight zero one one N, eight zero eight zero two one one हमने पढ़ा था, eight zero two point one one N अब नेक्स्ट है, वो next generation wireless LAN technology है और इसके अंदर six hundred M B P S compare to the four fifty M B P S, ये इसकी स्पीड है, थ्रोपुट है। So potentially supporting a user through the throughput of one hundred ten M B P S तक की स्पीड को ये सपोर्ट करता है। वाईमैक्स है, world wide interoperability for the microwave access. तो इसके अंदर क्या है कि जो वायरलेस ट्रांसमिशन डाटा को प्रोवाइड करता है, point to multi point links के लिए प्रोवाइड कर सक करता है ये। और the intent is the deliver the last mile wireless broadband access as an the alternative to the cable and DSL। हम बहुत लॉन्ग डिस्टेंस तक जब हमें डाटा ट्रांसमिट करना होता है तब हम इसको यूज़ करते हैं। और based on the I triple E eight zero two, I triple E के स्टैंडर्ड ही है, ये भी आई ट्रिपल ई का स्टैंडर्ड है, तो all are I triple E standards. Eight zero two point one six D E ये स्टैंडर्ड इसका यूज़ होता है ब्रॉडबैंड वायरलेस एक्सेस के लिए। उसके बाद है पर्सनल एरिया नेटवर्क, पैन जिसको हम बोलते हैं। एक पर्सन के यदि दो तीन डिवाइस हैं तो वो भी आपस में इस पर्सनल एरिया नेटवर्क के लिए के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। वेरी स्मॉल डिस्टेंस के लिए यूज़ होता है। आ, मेरे घर में ही दस यदि डिवाइस हैं जो IoT का एक IoT के थ्रू IoT सिस्टम का एक पार्ट है, तो वो सभी आपस में पैन के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं उनको। वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क, और इसके अंदर जो है I R D A Bluetooth या U B W U U W B और जेड वेव या जिगबी के थ्रू हम इनको कनेक्ट करते हैं। इंटरनेट मोबाइल प्रोटोकॉल्स के अंदर जब हम बात करेंगे तो मल्टीमीडिया इंटरनेट ट्रैफिक इसके अंदर हम यूज़ करेंगे, और आई जी एम पी और M bone for the multicasting इनके लिए यूज़ करेंगे, और R T P, R T C P, R S P ये प्रोटोकॉल्स हम इसके अंदर यूज़ करेंगे मल्टीमीडिया के लिए। V O I P next है।
Zigbee, Bluetooth, I R D A, R F I D, WEP, ये सब नेटवर्क टेक्नोलॉजीज़ हैं। ये जिगबी की बात करें तो हाई लेवल कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, small low power digital radios based on the I triple E eight zero two point one five point four इस प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं। और ब्लूटूथ का आप जानते हैं रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज़ होगा, क्लोज डिस्टेंसेस के लिए यूज़ होता है थर्टी थ्री फीट के अराउंड। मीन्स थर्टी थ्री फीट का मीनिंग क्या हुआ, यदि मैं इसको मीटर में लेता हूँ तो टेन मीटर के अराउंड आप ये मान के चलिए टेन मीटर के अराउंड इसकी range है। और transmits at one M B P S, one M B P S तक की स्पीड होती है। Use for hand held computers to communicate with the desktop. Hand held computer आपके कौन से हैं, कौन से हैंड हैंड हेल्ड कंप्यूटर? जो आपके मोबाइल फ़ोन है वो हैंड हेल्ड कंप्यूटर ही है आज के टाइम में। I R D A ये इंफ्रारेड बेस्ड है, और जो transfers at the rate one fifteen K B P S to four M B P S. Light of line of sight, light of sight की बजाय लाइन ऑफ साइट ट्रांसमिशन इसमें आएगा, लाइन ऑफ साइट ये I will correct it. और R F I D, R F I D है रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। ये टैग्स तो आप देख ही रहे होंगे, टैग्स के अंदर यूज़ करते हैं, टोल टोल टैग वगैरह। और उसके बाद जब आप मॉल में कुछ खरीदने जाते हो वहाँ भी आप आर एफ आई डी का कंसेप्ट यूज़ करते हो। वेप है वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, उसके अंदर डाटा रेट जो है वो वन फिफ्टी थ्री के बी पी एस के अराउंड रहता है और ये इस तरीके से हम यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल्स हैं I triple E eight zero two point one five point four low rate wireless personal area network, ठीक है, और basis on the e Zigbee या वायरलेस हार्ट या वाई माई माई वाई स्पेसिफिकेशंस, और use for the six low W PAN, ये हम आगे पढ़ेंगे, उसके लिए उसमें भी यूज़ होता है। और इंट्रानेट क्या है, use for the device for private networks. Internet और इंट्रानेट, इंटर, इंटरनेट का मीन्स डिफरेंट नेटवर्क्स का कमी के बीच में आपस में कम्युनिकेशन हो रहा है। और जब मैं इंटरनेट की बात कर रहा हूँ तो एक ही नेटवर्क के अंदर कम्युनिकेशन हो रहा है, बाहर के उसका किसी के साथ कम्युनिकेशन नहीं है, ये नेटवर्क से बाहर कम्युनिकेशन नहीं है किसी के साथ भी, तो उसको इंटरनेट इंट्रानेट बोलते हैं। Home networks, ethernet, phone line वगैरह इन चीज़ों के लिए vehicle to vehicle, car to car communication भी इसमें आ जाता है, तो वायरलेस लाइन इसके लिए यूज़ होता है। ये सभी एग्जाम्पल्स हैं इसके। एग्जाम्पल के अंदर इंटरप्लेनेटरी इंटरनेट नेटवर्क, इसके अंदर आप यहाँ इंटरनेट यूज़ करते हैं। जैसे ये एक नेटवर्क है, ये एक नेटवर्क है, इनका आपस में कम्युनिकेशन जब होगा तो उसको हम इंटरनेट बोलते हैं। इंटरप्लेनेटरी, यहाँ से अर्थ से यदि आप, आप मून के ऊपर ट्रांसमिट कर रहे हो या अर्थ से मार्स के ऊपर ट्रांसमिट ट्रांसमिशन कर रहे हो तो वो इंटरप्लेनेटरी होता है, नेटवर्क होता है। Network example, telephone networks. Network के जो एग्जांपल है उसमें क्या है, टेलीफोन नेटवर्क है, उसको पीएसटीएन बोलते हैं। आपको पता है, ये सब चीज़ें आप जानते हैं, जस्ट मैं एक रिव्यू ले रहा हूँ। तो पीएसटीएन इसके अंदर आप यूज़ करेंगे, क्योंकि जब आप IoT की बात करेंगे ना तो आपको डाटा तो ट्रांसफ़र करना ही पड़ेगा ना एक जगह से दूसरी जगह पे। तो वो एक जगह से दूसरी जगह किस किस मोड्स के थ्रू, किस किस मीडियम के थ्रू, किस किस प्रोटोकॉल के थ्रू, किस किस टेक्नोलॉजी के थ्रू आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पे। हम ये सारा इसलिए पढ़ रहे हैं, हमें इसलिए इनको जानने की ज़रूरत है। तो डायल अप लाइन्स में यूज़ होती हैं, आईएसडीएन लाइन भी यूज़ हो सकती है, डीएसएल भी यूज़ हो सकती है, टी कैरियर लाइंस भी इसके अंदर यूज़ होंगी, और फ्रेम रिले, एटीएम, आप इसके अंदर कोई भी चीज़, एसिंक्रोनस ट्रांसफ़र मोड, आप इसके अंदर कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। स्विचिंग टेक्नोलॉजीज़ के अंदर circuit switching, packet switching, message switching और ब्रस्ट स्विचिंग, आप कोई भी स्विचिंग आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। नेटवर्क के एग्जांपल दे आगे बढ़ते हैं। Fibre to the X, optical fibre से हम मैनी उसके ऊपर मीन्स नोड्स के ऊपर जा रहे हैं, डिफरेंट नोड्स के ऊपर जा रहे हैं। ऑप्टिकल फाइबर थे, उसके बाद हम डिफरेंट डिवाइसेस के ऊपर जा रहे हैं। तो डिवाइसेस पे जाने का मेथड क्या है, एक तो ऑप्टिकल एक्टिव ऑप्टिकल नेटवर्क है, इसके अंदर यहाँ जो ये है ये प्रॉपर एम्पलीफिकेशन देता है और मीन्स फ्रीक्वेंसी में भी चेंज कर सकता है। और दूसरा क्या है कि पैसिव, इसके अंदर इसने सिर्फ स्प्लिटर का काम किया और कुछ काम नहीं किया, इसके अंदर सिर्फ स्प्लिट कर दिया है और कुछ नहीं किया। तो एग्जाम्पल क्या है इसमें, फाइबर टू द होम, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो आज के टाइम में चल रहा है, एफ टी टी एच और fibre to the building F T T B और fibre to the premises F T T P, ये ये चीज़ें आज के टाइम में बहुत रिसेंटली आपको देखने को मिलेंगी। आपके यदि किसी ने रिसेंटली कनेक्शन ले रखे हैं, ब्रॉडबैंड कनेक्शन लिए हैं अभी, तो वहाँ आपको एफ टी टी पी कनेक्शन दिए जाते हैं। आजकल ऑप्टिकल फाइबर बेस्ड जो कनेक्शन है वो एफ टी टी पी के अंदर आते हैं। Fibre distribution network different customers तक कैसे पहुंचेगा, एक्टिव ऑप्टिकल नेटवर्क्स AON के थ्रू और पीओएन के थ्रू। पैसिव ऑप्टिकल नेटवर्क, ये दोनों मैंने बता दी, AON और passive optical network. AON obviously complex है, पीओएन कॉम्प्लेक्स नहीं है। इसमें जो आपका यहाँ हब है वो एक्टिव नहीं है, वो पैसिव है। स्मार्ट ग्रिड, स्मार्ट ग्रिड भी इसका एक एग्जांपल है, जिसमें जो आप इलेक्ट्रिसिटी डिलीवर कर रहे हो, सप्लाई कर रहे हो कंज्यूमर तक, वो डिजिटल टेक्नोलॉजी के थ्रू आप एनर्जी सेव करते हैं। कहाँ कितनी रिक्वायरमेंट है, कितनी कितनी पावर की रिक्वायरमेंट कहाँ है, वो सब चीज़ आप किससे हैंडल करते हो, smart IoT base signal, IoT के थ्रू आप उसको हैंडल करते हो। स्टोरेज एरिया नेटवर्क, और उसके बाद क्या है, कंप्यूटेशनल ग्रिड ग्रिड नेटवर्क्स। तो ये इसके पार्ट्स हैं जो हम जिसमें यूज़ कर सकते हैं इसको। टेलीफोन नेटवर्क्स की जब हम बात करेंगे तो टेलीफोन नेटवर्क इस टाइप के तो हम पहले भी पढ़ चुके। ये फ़ोन है, ये कंप्यूटर है, ये सभी एक सिंगल लाइन से जुड़े हुए हैं। लोकल टेली टेलीफोन कंपनी की एक लाइन है उससे जुड़े हुए हैं। यहाँ से क्या होगा, या तो डायरेक्ट ट्रांसमिट हो जाएंगे या फिर अपने टावर के थ्रू ट्रांसमिशन होगा, ठीक है। तो जैसे भी ट्रांसमिशन होगा, या तो लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन होगा या फिर थ्रू सैटेलाइट कम्युनिकेशन होगा। तो जैसे भी कम्युनिकेशन होगा उसके बाद यहाँ पे रिसीविंग एंड के ऊपर डाटा रिसीव हो जाएगा, ठीक है। नेटवर्क के एग्जांपल्स जो हैं, डायल अप ट्रांसफ़र रेट उसके अंदर क्या है, आईएसडीएन के अंदर ट्रांसफ़र रेट 128 के अराउंड, एएसडीएल के अंदर 128 से 9 एमबीपीएस, ठीक है। और केबल टीवी के अंदर 128 केबीपीएस से 2.5, T1 1.5, T3 44 Mbps, ATM 155 Mbps से 622। ये इंडिया का नहीं है, बाहर की कॉस्ट दिखाई गई है। पब्लिक टेलीफोन नेटवर्क, इसके अंदर टी कैरियर, एटीएम और उसके बाद dedicated lines, DSL, ISDN, dial up सब इसके अंदर आ जाएंगे पब्लिक टेलीफोन नेटवर्क के अंदर। जो चेंज होता जा रहा है टाइम के साथ साथ। पहले आपने देखा होगा ये टेलीफोन एक्सचेंज जो हमारे बीएसएनएल के होते थे वो सिर्फ वॉइस वॉइस कॉल के लिए जो फ़ोन्स दिए, जो फ़ोन लाइन दी जाती है, सिर्फ उनको सपोर्ट करते थे। लेकिन फिर टाइम आया, चेंज होता गया, फिर डायल अप कनेक्शंस आ गए, डायल अप कनेक्शंस के बाद फिर डीएसएल वगैरह भी आने लगा इसी के ऊपर, तो आईएसडीएन लाइंस भी आ गई, F T T F T T P F T T H भी आ गया इसके ऊपर ही। तो इस तरीके से ये चेंज होता जा रहा है। सेलुलर नेटवर्क के एग्जांपल दे दो, जीरो जी टेक्नोलॉजी जो थी, उसके बाद फुल्ली ऑटोमेटिक सेलुलर नेटवर्क्स आ गए, नाइनटीन एटी के अराउंड ही आए। और जीरो जी की बात करेंगे तो sing, single powerful base station covering the wide area and each telephone would effectively monopolize a channel.
ठीक है, इसके अंदर क्या होता था कि एक टेलीफोन को पूरा एक चैनल दे दिया जाता था, उस चैनल को यूज़ करता था। और अब ऐसा नहीं है, अब एक चैनल के ऊपर आप टाइम डिवीज़न मल्टीप्लेक्सिंग कर सकते हो, फ्रीक्वेंसी डिवीज़न मल्टीप्लेक्सिंग कर सकते हो, डिफरेंट मल्टीप्लेक्सिंग इसमें यूज़ होती है। वन जी आया, वन जी के अंदर फ्रीक्वेंसी डिवीज़न मल्टीप्लेक्सिंग था, उसके बाद टू जी आया। फिर क्या हुआ कि उसके अंदर क्या हुआ कि फ्रीक्वेंसी डिवीज़न तो था ही, साथ में टाइम डिवीज़न मल्टीप्लेक्सिंग भी स्टार्ट कर दिया उसके अंदर। इंट्रोड्यूस इन 1991 फिनलैंड के अंदर जीएसएम स्टैंडर्ड की फॉर्म में आया और offered the fast data service with person to person SMS text messaging भी स्टार्ट हुई, उसे पहले नहीं होती थी, वन जी के अंदर नहीं होती थी। थ्री जी के अंदर और फास्ट हो गया, use for the multimedia and graphics उनके लिए यूज़ होने लगा। Compare to the two G and two point five G, three G allows us simultaneous use of speech and data. आप एक साथ भी दोनों चीज़ों को यूज़ करते हो। पहले तो ये होता था कि आपने यदि वॉइस यूज़ कर रहे हो तो आप डाटा को यूज़ नहीं कर सकते, डाटा एक्सेस नहीं करता था। और जब फोर्थ जनरेशन के अंदर आए तो उसके अंदर क्या हुआ, providing a comprehensive and secure IP based service the users any time anywhere at high data rates. किसी भी टाइम पर कहीं भी हाई डाटा रेट्स के थ्रू, आज के टाइम में जो इंडिया में यूज़ हो रही है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वो फोर जी ही हो रही है, यदि मैं सेलुलर नेटवर्क की बात करता हूँ तो। फाइव जी अभी इंट्रोड्यूस हो रही है इंडिया के अंदर slowly. Merging technologies, M cash, pay using your cell phones, आप uh, हो ही रहा है ये तो आप आप बेटर जानते हो कि हम कोई भी पेमेंट करते हैं आजकल मोबाइल के थ्रू करते हैं। Scan free shopping using radio frequency identification, ठीक है, स्कैन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। Very chip, implant computer chip in the body, यदि आप वे अपनी बॉडी के अंदर कंप्यूटर चिप इम्प्लांट कर लोगे तो वो वेरी चिप का कंसेप्ट है। तो ये सारे कनेक्ट किससे रहेंगे? कनेक्ट तो आपके इंटरनेट से ही रहेंगे ना, आपके मोबाइल से रहेंगे या आपके कंप्यूटर से रहेंगे। आर एफ आई डी, उसके बाद वेरिएबल कंप्यूटर टेक्नोलॉजीज, जैसे आजकल हम हम वेरिएबल वॉचेज यूज़ करते हैं, ठीक है। वॉचेज़ के अलावा फिर हम बैंड्स यूज़ करते हैं, हेल्थ बैंड्स आते हैं वो यूज़ करते हैं, those are all wearable devices. और implanting a cell phone in your tooth, ये ये भी टेक्नोलॉजी हो सकती है। Power over the ethernet, P O E, transferring electrical power along with the data to remote devices over the standard. हाँ, ये ये कंसेप्ट बहुत पहले यूज़ होता था लेकिन बीच में फिर बंद हो गया, अब फिर यूज़ होना स्टार्ट हो गया कि हम ये देखेंगे टेलीफोन लाइंस या जो हमारी ये लाइंस हैं, ऑप्टिकल फाइबर केबल्स की रीच हर जगह नहीं है। उससे बेटर रीच किस चीज़ की है? उससे बेटर रीच हमारी जो डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सप्लाई है उसकी रीच ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू जो आप टेलीफोन लाइंस यूज़ कर रहे हैं या आप ऑप्टिकल फाइबर केबल्स यूज़ कर रहे हैं उनके कंपैरिजन में जब हम बात करें तो तो एक कंसेप्ट है कि उसके ऊपर ही यदि आप डाटा भी ट्रांसमिट करना शुरू कर दें, हाई फ्रिक्वेंसी डाटा लेकिन लो वोल्टेज का डाटा भी ट्रांसमिट करना शुरू कर दें, क्योंकि आपकी जो घर में जो सप्लाई आ रही है वो तो 50 हर्ट्ज़ ही आ रही है। 50 हर्ट्ज़ और जो आपका सिग्नल यूज़ होगा वो मेगा हर्ट्ज़ के अंदर यूज़ होगा, तो फिल्टर आउट करना तो कोई डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है, ठीक है। और साथ में क्या है, जो सिग्नल आप डाटा के लिए भेज रहे हैं वो आप लो वोल्टेज सिग्नल भेज रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आप सिग्नल आप डाटा ट्रांसमिट कर सकते हैं लाइंस के थ्रू भी। ईथरनेट और पावर लाइन, ठीक है, ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। Allowing the route data package through the electrical lines के थ्रू आप यूज़ कर रहे हैं। और energy efficient ethernet I triple E P eight zero two three A Z, ये एनर्जी एफिशिएंट ईथरनेट है, जहाँ आपको एनर्जी सेव करनी है वहाँ हम इसको यूज़ करते हैं। Mechanism to reduce the power consumption during the periods of the low link utilization. जिस टाइम आपका यूटिलाइजेशन प्रॉपर नहीं है, यूटिलाइजेशन डिमांड नहीं है, उस टाइम वो पावर रिड्यूस कर देगा, अपने फुल कैपेसिटी के ऊपर काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये ये बात हम प्रीवियस लेक्चर में भी काफ़ी कर चुके हैं इस बारे में, जब मैं पावर की और एनर्जी की जब बात कर रहा था तो काफ़ी डिस्कस किया था हमने इस बारे में। नेक्स्ट आता है data communication. Electronic transfer of data from one location to another, उसको क्या बोलते हैं हम? डाटा कम्युनिकेशन बोलते हैं। उससे क्या होगा कि जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है टू डिलीवर द इंफॉर्मेशन, वो क्या होगा कि जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है जहाँ से हमें इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करनी है उसको एनेबल करता है ये, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र ऑफ डाटा, उसके अंदर क्या क्या होगा, एक जगह से दूसरी जगह पे आपको ट्रांसफ़र करना है। सबसे पहले जो डिलीवर करने वाला है उसको एनेबल किया जाएगा। Improve the flexibility of the data collection and the transmission. Flexibility बढ़ाई जाएगी कि उसका डिस्टेंस कम है ज़्यादा है, ए ए यूज़र के पास ट्रांसमिट करना है या बी यूज़र के पास करना है या सी यूज़र के पास करना है, किसके पास आपको ट्रांसमिट करना है, वो भी फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी। Basis of the virtual organization, virtual organization का मतलब क्या है, आपको हार्डवेयर में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आप सॉफ्टवेयर के थ्रू ऑर्गेनाइज कर सकते हो। प्रोवाइड्स ई कोलेब्रेशंस, ई कोलेब्रेशंस आप यूज़ कर सकते हो। मीन्स एक सिस्टम है उसका, उसको आप दूसरे सिस्टम के साथ कोलेबरेट करना चाहते हो तो दैट कैन बी यूज्ड. अब हम बेसिक कंसेप्ट्स की बात करते हैं डाटा कम्युनिकेशन सिस्टम के बेसिक कंसेप्ट्स क्या हैं। bandwidth, bandwidth क्या होता है कि जितना डाटा ट्रांसफ़र किया जा सकता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक in a particular time period, जैसे वन मिनट वन सेकेंड, तो इसमें वैसे जनरली हम वन सेकेंड लेते हैं, तो जितना डाटा हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं पर सेकेंड उसको हम क्या बोलते हैं, bandwidth बोलते हैं। अटेन्यूएशन क्या होता है कि जितना लॉस हो गया, पावर का लॉस हो गया, सिग्नल का लॉस हो गया, उसको हम अटेन्यूएशन बोलते हैं। एक जगह से दूसरी जगह पर जब सिग्नल ट्रांसमिट किया जाता है तो लॉस होता है। यदि वायर के थ्रू बात करें तो, यदि गाइडेड मीडिया के थ्रू बात करें तो वो लॉस किस फॉर्म में हो सकता है, रेजिस्टेंस लॉस की फॉर्म में हो सकता है, या जब मैं अनगाइडेड मीडिया के थ्रू बात करता हूँ वहाँ एब्जॉर्प्शन हो जाती है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होती है, इधर उधर स्कैटरिंग होती है, आप ये कह सकते हैं। तो डिफरेंट फॉर्म में अटेन्यूएशन हो सकती है। ब्रॉडबैंड का मतलब क्या है कि पैरेलली आप डाटा मीन्स आपने डिफरेंट चैनल्स बना लिए, या आप एक फ्रीक्वेंसी चैनल आपके पास अवेलेबल है और उसके अंदर आप simultaneously multiple pieces of data यदि आप ट्रांसफ़र कर पा रहे हैं तो उसको हम बो, बोलेंगे कि ब्रॉडबैंड है। नैरो बैंड क्या है? Voice grade transmission channels capable of transmitting maximum of fifty six thousand B P S, means fifty six K B P S हो गया, तो उतना हम ट्रांसमिट कर पाते हैं, तो वो नैरो बैंड के अंदर आता है। और प्रोटोकॉल्स क्या होता है? सेट ऑफ रूल्स, जो प्रोटोकॉल हर जगह सुनने को मिलेगा आपको। क्या आपने कभी सुना होगा शायद पहले कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की ये प्रोटोकॉल है, ठीक है, या आपने कभी सुना होगा कि prime minister of India receive करने गए प्रोटोकॉल के अगेंस्ट किसी को एयरपोर्ट पर रिसीव करने गए, तो क्या है, protocols are the set of rules those are to be followed, ठीक है। तो जब हम नेटवर्क के अंदर बात करते हैं, नेटवर्किंग के अंदर बात करते हैं, तो क्या है कि the those are the set of rules that govern the data communication, जो डाटा कम्युनिकेशन को के अंदर फॉलो करने पड़ते हैं। Error detection, message length and transmission speed वगैरह, इन सब चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है। इवन इवन कौन सा लॉजिक यूज़ हो रहा है, फॉरवर्ड लॉजिक यूज़ हो रहा है, रिवर्स लॉजिक यूज़ हो रहा है, कौन सा लॉजिक यूज़ हो रहा है, वो चीज़ भी इसी के अंदर आएगी। Components of data communication system, क्या क्या कंपोनेंट होते हैं? सेंडर और रिसीवर डिवाइसेस होती हैं, मॉडम्स और और रूटर्स होते हैं, उसके बाद कम्युनिकेशन मीडियम होता है, कोई एक मीडियम होगा, ठीक है। तो ये इसके मेन पार्ट्स हैं। Forms of sender and receiver devices, वो किस किस फॉर्म में होते हैं? इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस और the thin client used only the sending और रिसीविंग इंफॉर्मेशन, जो सिर्फ रिसीव और सेंड करते हैं इंफॉर्मेशन को। It has no processing power, वो डाटा को प्रोसेस नहीं कर सकते, ठीक है, वो डाटा को सिर्फ ट्रांसमिट करते हैं। डाटा को ट्रांसमिट वर्ड नहीं बोलूँगा, डाटा को सेंड करते हैं अपनी तरफ से। ट्रांसमिशन तो वो होगा जब उसके बाद मशीन उसको प्रोसेस करने के बाद फिर मॉड्यूलेशन करने के बाद तब ट्रांसमिट करेगी। उसके बाद क्या है, smart terminal perform certain processing task but it is not a full featured computer. वो कुछ प्रोसेसिंग का काम करेंगे, जैसे एम्पलीफिकेशन कर दी या सिग्नल लेवल में चेंज कर दिया उस तरीके से, लेकिन वो अपने आप में कम फुल फीचर्ड कंप्यूटर नहीं है। उसके बाद है इंटेलिजेंट टर्मिनल और द पर्सनल कंप्यूटर। ये आ, क्या है, using this a remote computer can perform a certain processing task without the main computers support. इसके अंदर हम प्रोसेसिंग टास्क भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है netbook computer, low cost diskless computer use to connect the internet और लैन। जब जहां आपने ये देखा होगा कि सर्वर वगैरह का हम यूज़ करते हैं तो वहाँ आप सर, हर एक कंप्यूटर के साथ सर्वर का मेन टास्क वहाँ सर, सर्वर का है, लेकिन वहाँ आप स्मॉल सीपीयूज यूज़ करते हैं, वो क्या है, लो कॉस्ट डिस्कलेस कंप्यूटर्स होते हैं। उसके बाद क्या है, netbook computers can run software off servers and save data to servers. तो mini computers, mainframes and super computers क्या हैं, those process data send it and other devices. वो उनका आप डिपेंड करता है आप कौन से पीयर टू पीयर यूज़ कर रहे हैं तो अलग टाइप का यूज़ होगा। यदि आप यदि आप पीयर टू पीयर ना यूज़ करके सर्वर बेस्ड कर रहे हैं तो अलग टाइप का कंसेप्ट यूज़ होगा, तो वो डिपेंड करता है। लेकिन वहाँ ये ध्यान रखना कि चाहे आप पीयर टू पीयर यूज़ कर रहे हो या सर्वर बेस्ड यूज़ कर रहे हो, वहाँ जो प्रोसेसर यूज़ होगा वो अपने that will have all the rights to transmit the data, to receive the data, to process the data, सब चीज़ उनके पास होगी, राइट्स होंगे। Receive data that has been processed elsewhere, process it and then transmit it to the other devices. वो प्री प्रोसेस उसका हो चुका है, लेकिन फिर भी इसको कुछ प्रोसेसिंग करके उसके बाद फिर उसको मॉड्यूलेशन uh, वगैरह जो करना है उसका ट्रांसमिट किया जाता है उसको। Smart phone forms of sender and receiver devices, किस टाइप की सेंडर और रिसीवर डिवाइसेस हो सकते हैं, स्मार्टफोन भी हो सकते हैं, वीडियो फोन कंसोल भी, वीडियो गेम कंसोल भी हो सकते हैं। तो इनमें से कोई भी आपकी डिवाइसेस हो सकती हैं सेंडर और रिसीवर एंड के ऊपर। मॉडम्स क्या है, मॉडम्स वो डिवाइसेस हैं, devices that connects the user to the internet, short the modulator demodulator. मैंने बताया था, ये आपको बता चुका, मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर का शॉर्ट फॉर्म है। Not required for all internet connection, हर जगह ज़रूरत नहीं पड़ती जहां आपको मॉडुलेशन करके या डीमॉडुलेशन का कंसेप्ट जहां यूज़ हो रहा है वहां आप इसको यूज़ करते हैं।
टाइप्स क्या हैं? डायल डायल अप कनेक्शंस हो गया या digital subscriber line DSL lines हो गया, केबल के अंदर हो गया, वहाँ आप इन सब का यूज़ कर।